वही पंजाब कॉंग्रिस का विवाद सुलशाने के लिए डिल्ली में मेरतन बैचकों का सलसिला जारी है पिछटे तीन दिनों में लगभग सभी विधायकों और सांसदों से मिलने के बाद मलिका जुन खड़की, हरिश रावत और जेपी अगरवाल की सदस्ता वाले पैनल ने बीते विधान सभाद चुनाव में हारे हुए उमीदवारों को बुलाया कैप्टन सीएम अमरिंदर सिंग भी कॉंग्रेस कमेटी से मिलने दिल ने पहुँच चुकी है देखे मचे घमासान को लेकर लगातार बैठको का दौर जारी है इस वक्त हमारे साथ मुझूद है हलका इंचार जिन से बात करते हैं आपको क्या लगता है कि पंजाब कॉंग्रेस में जो लगातार ये राजनेतिक हलचल मची हुई है इसके पीछे वज़ा क्या है मैंडम जे है कि जो कैप्टन अमरिंदर सिंग है ऐसा सी एम पंजाब को बिल नहीं सकता और कैप्टन अमरिंदर सिंग जैसा एड़्वर्स्टेटर पंजाब को बिल नहीं सकता आज इंडिया में सब तो ज्यादा शांती है पीस है तो वो हमारे पंजाब में है बहां पर हि कंदू सिक्ख मुसल्मान बाईचारे के तौर पर वहां पर रह रहे हैं और जो कैप्टन अमरिंदर सिंग्ग है जो कहते हैं जो काम करते हैं लोग इनको क्यों लाइक करते हैं कि 86 भी गेमिनिस्टर थे तो हमारे जो पजाब के दो तीन सो गाओं हबोर फादल का जो पजाबी बोलते थे वो हमारे गाओं हर्याना में राज़स्तान में जा रहे थे इन्होंने कंदू खेड़ा जाके मोर्चा लगाया वो हमारे गाओ बचाए इसलिए लोग इनको लाइक करते हैं जब इनकी सरकार बड़ी 20000 में तो इन्होंने बीटी कोटन लेकर आए हमारे किसान किशानखु खशाल हुए योब और आज पजाब का पानी ब्चाहर सिंग्र के कारन बचा है और इनको लोग पाणियां लेकिन आप सुन रहे हैं यह हलका इंचार्ज हैं जो यहां पर आये थे कॉंग्रेस वार्डरों में जो बैठक का सिलसला है वो लगातार जारी है इसी बीच कैप्टन अमरंदर सिंग पंजाब के मुख्यमंत्री दिल्ली पहुंच चुके हैं और सूतरों की माने तो जल्द ही तीन सदसी कमिटी जो कॉंग्रेस पार्टी की बनाई गई है उनसे उनकी मुलाकात हो सकती है ऐसे में अब देखना होगा कि जो बैठक है मुलाकात है सियम जब मीटिंग करेंगे तो जो पंजाब में लगातार सियासी संकट चल रहा है वो संकट कब तक थम पाएगा खबरों के निश्पक्ष विसलेशन के लिए सबस्क्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट